Oh my God Bigg Boss की इस कंटेस्टेंट ने हमेशा हमेशा के लिए ग्लैमरस वर्ल्ड को कह दिया अलविदा। साथ ही साथ अब हमेशा हिजाब पहनूँगी इस स्टेटमेंट को किया है बयान। तो आखिरकार कौन है ये पॉपुलर कंटेस्टेंट बिग बॉस की? आइए इस बात का मैं खुलासा करूँगी इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दूँ कि इन दिनों हिजाब मुद्दे को लेकर काफ़ी ज़्यादा चल रही हैं चर्चाएँ और इन्हीं चर्चाओं के बीच अब जाकर बिग बॉस की इस कंटेस्टेंट ने एक बड़ा फैसला लिया है। ग्लैमरस वर्ल्ड को अलविदा कह दिया है, साथ ही साथ अब हमेशा हिजाब पहनूँगी इस स्टेटमेंट को दिया है। और ये और कोई नहीं बल्कि है mehjabi siddiqui. mehjabi siddiqui जिनको आपने बिग बॉस सीजन 11 में बतौर कॉमनर देखा था। तो बतौर कॉमनर बिग बॉस सीजन 11 में उन्होंने एंट्री की थी और अब जाकर वो एक शॉकिंग बयान देते हुए और शॉकिंग स्टेटमेंट देती हुई नजर आ रही हैं। उन्होंने फाइनली अब तय कर लिया है कि वो ग्लैमरस दुनिया को छोड़ देंगी। वो काफ़ी ज़्यादा सना से एक्सपायर्ड हैं। जैसा हम सभी को पता है कि सना ने किस तरीके से ग्लैमरस वर्ल्ड को, सना खान ने किस तरीके से ग्लैमरस वर्ल्ड को अलविदा कह दिया था और अब उन्हीं से इंस्पायर्ड होकर अब जाकर mehjabi siddiqui जो हैं वो भी ग्लैमरस वर्ल्ड को त्याग रही हैं। उनका एक लंबा चौड़ा पोस्ट सामने आया है। उन्होंने कहा है कि जब आप किसी के लिए कुछ करो और जब लोगों को उसकी कद्र ना हो तो फिर ऐसा करने का भी क्या मतलब। इससे बेहतर है कि उस दुनिया में जियो जहाँ पर अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के लिए कुछ करो ताकि कुछ आ, सबब मिल सके। ऐसे में mehjabi siddiqui का कहना है कि इस मतलबी दुनिया में आ, उनकी इबादत करने का कोई मतलब नहीं है। जो जिन्हें आप जितना भी करो उनसे उन्हें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इससे ज़्यादा अच्छा है कि अल्लाह की इबादत करने में ही ज़्यादा भलाई है। तो ऐसे में mehjabi siddiqui ने ये भी कहा है कि अब मैं हमेशा हिजाब पहनूंगी और हमेशा अल्लाह की इबादत करूंगी और अब उन्होंने ग्लैमरस वर्ल्ड को त्याग देने का बड़ा फैसला किया है। तो अब आप क्या कहना चाहेंगे बिग बॉस सीज़न 11 की ये कंटेस्टेंट mehjabi siddiqui ने ग्लैमरस दुनिया को त्याग कर अब अल्लाह को मान लिया है और अब हिजाब हमेशा के लिए पहनने का बड़ा फैसला भी किया है। तो इस वेल खबर पर आपके क्या है रिएक्शन, आप हमें बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम अपडेट्स के लिए।